ओम नमाँ शिवाये नक्षत्र के नक्षत्र स्वामी केतु हैं। आज के जन्मे जातक सुंदर, धनी, सुखी, धन, ऐस्वर से युक्त, बुध्धिमान, अस्थाई कारे करने वाले सत्रूओं पर बिजय पाने वाले होते हैं। ऐसे जातक बुध्धिमान, सनेहपूर्ण, मिलंसार, इमानदार, अच्छी सलाह देने वाले और भूत्पूर नेत्रित की छमता वाले अनुशासन प्री होते हैं। नियम कानून का पालन करने वाले धार्मिक कारियों में सनलग्न और विश्वास पात्र होते हैं। यदि सहयोगी लग्न रहा प्रिहस्पती और केतु की इस्थिती अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे। चंद्रमा आज सुबह नौ बज कर चालिस मिनट तक विश्चिक रासी में ही चलते रहेंगे। तद पस्चात धनू रासी में प्रवेश कर जाएंगे। मगर धनू रासी में चंद्रमा की यूती सनी के साथ कायम हो जाएगी। जिसका प्र कारिछेद्र में महनत की प्रवरित्ती बनी रहेगी और मन मताविक काम हो सकता है। कारिछेद्र का विकास होगा और उसे संबंधित मामलों में सहयोग भी मिलता रहेगा। सरकारी काम का आज में भी लाव संभव है और नई कार्योजनाओं की प्रिष्ट भूमी तैयार ये आज का दिन सफलतादा एक सिद्ध होगा मगर वाहन सावधानी से चलाएं। ब्रिष राजिके जात्कों के लिए स्वास संबंधि सावधानी रखनी चाहिए। संतान संबंधि मामलों में अनुकूलता बनी रहेगी विद्ध्याथियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा अध्यान अध्यापन में सफलता मिल सकती है। मिथुन राशी वाले जातकों के लिए कारिक्षित में निरंतर्ता बनी रहेगी मगर हर काम में प्रयास अधिक करना पड़ेगा सकारात्मक प्रेरणा मिलती रहेगी मगर उत्साह प्रभावित रहेगा साजेदारी के लावजायक प्रस्ताव सामने आएंगे मगर कुछ काम संपन होने में देरी हो सकती है आठिक लाव सामान रहेगा और आपसी संबन प्रभावित होंगे कमर में जकडन और पेट संबन्धी दिक्रते संभावित है बिद्यार्थियों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा सिक्षा प्रत योगता में सफलता मिलेगी मन मुताबिक काम होंगे और वयवाहिक मामले सफल रहेगे करकराश के जात्कों के लिए कारेश्यत की प्रेरणा बनी रहेगी की उत्साह और कारेश्मता में ब्रिद्धी होगी नए प्रस्ताव और नई कार्यों जनाओं में लाव मिलेगा आर्थिक लाव की इस्तिती अनकूल रहेगी स्वात संबंधी मामलों में सावधानी अपयक्षित है पाचन तंत्र और पेट के निचले हिस्से में जटिलताएं संभावित है साज्यदारी के कामों में लाव होगा और कुछ कारियों में नकारात्मक बिचारधारा और विशाद की इस्तिती संभावित है वहां चलाने में सावधानी बरते हैं विद्यातियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा और सिक्षा प्रत्योगिता में सफलता संभावित हैं सिंध रासे के जात्कों के लिए काड़िछट्र के बिश्तार की मान सिक्ता बनी रहेगी और निरंतर्ता बनाए रखने में सकारात्म पेरना जारी है सूर्य आयभाव में राहू के नक्षत्र में बैठे हैं आर्थिक लाव सामान रहेगा उर्जा अस्तर और आत्मिश्वास मन मुताविक बना रहेगा मकर सनी चंद्रमा की यूती पहल करने की प्रवरित्ती को प्रभावित करेगी स्वास संबंदी जटिलताएं संभावित हैं कमर और पेट संबंदी सावधानी बनाए रखें विद्यातियों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा अग्याना ध्यापन में सफलता मिलेगी और सहयोग मिलता रहेगा नियायाला या वाद विवाद संबंदीत मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा कन्याराशी के जात्कों के भाग वस काम अच्छे होंगे और आथिक लाव मन मुताबिक मिलता रहे कार्योजनाओं की निरंतरता बनी रहेगी और साजेदारी के कामों में लाव मिलेगा नीजी संबंदों में तनाओ, मानसिक भ्रम वा निर्णय लेने में औस अन्तुष्टी का संकेत मिलता है मगर आप अपने पेश आने के तरीके और वानी की मधूरता से मामले को नियंतित करने में सफल रहेंगे नई कार्योजनाएं और निवेश के लिए आज का दिन अन्कूल है विध्याथियों को अध्यान अध्यापन में मेहनत के अनुरूप सफलता हासिल होगी मगर स्वास संबंधी मामलों में सावधानी रखनी चाहिए तूला राशी के जात्कों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है प्रयासों का दोर जारी रहेगा सगारात्म कुर्जिया और आत्मिश्वास में विध्धी होगी पारिवारी क्विर्णा से लाव संबंभ है नई कारियोजनाव में सरकारी विभाग और अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा आप अपने लक्ष तक पहुँचने में सफल रहेगे मगर कुछ कामों में संघर्ष की सिति संभावित है साजेदारी लावदायक रहेगी कुछ कामों में रुकावट और धानिहानी भी संभव है संतान संबंधी सुख समाचार मिल सकता है और विध्याथियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा विष्चिक राशी वाले जात्कों को धैर और संयम से काम लेना चाहिए सनी चंद्रमा की यूती दूसरे भाव में और सुक्र राहू बुद्ध की यूती भागे भाव में बनी है परिस्थितियों के अनुसार मानसिक्ता में सुधार और वाणी में मधूरता कारे छेदर में सफलता दिलाने का काम कर सकती है आर्थिक लाव सामान रहेगा साजेदारी लावदायक रहेगी और कारे छेदर का बिस्तार होगा वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्पूल रहेगा मगर स्वास संबंधी जटिलताओं का संकेत मिलता है आखों की इलर्जी वककान से संबंधी दिकते संभावित है विद्याफियों को अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलेगा मगर संतान संबंधी चिंता भी बनी रहेगी धन्नु राशी के जात्कों को आर्थिक लाव और कारे छेद से संबंधी उचित दिशा निर्देश की प्रेरणा मिलती रहेगी, दिढ़ अच्छा सक्ती के साथ मेहनत करने की प्रवरित्ती बनी रहेगी, मगर त्वरित भावावेश में आने की मानसिक्ता संभावित है, वाणी की मिर्दूलता के साथ अपने उपर नियंत्रण रखना चाहिए, मकर राश के जात्कों के लिए कारे संबंधी भाग दोड़, अनावसक यात्रा और अनावसक खर्थ से संबंधित मामले संभावित है, केतु की यूती और उच्छ के मंगल से कारे छित में सक्रियता, उच्छाह में व्रिध्धी, नियत्रित करने का मौका मिलेगा, आथिक मगर बुद्ध राहु सुक्र के सात्मे भाव में होने से नीजी निवेस और साज्यदारी के कामों के लिए आज का दिन उचित महीं होगा, विभागी कर्मचारियों को उचित दिशा निर्देश मिलता रहेगा और स्वास संबंधी आवसक सावधानी रखनी चाहिए, के रुके हुए कामों में गती आएगी और सरकारी कामकाज पूरे होंगे, मगर आर्थिक लाव की स्थिती में थोड़ी देरी या रुकावट संभावित है, हलाकि आपके प्रयास करने की चमता और बुद्धिक उसल का इस्तिमाल सकारात्मक रूप से जारी रहेगा, कारे अध्याथियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा, अध्यान अध्यापन में सफलता संभावित है, मीन राशी के जात्कों के लिए आए संबंधि मामलों में सहयोग, आर्थिक पक्ष में मजबूती और रुके हुए काम के संपन कराने का संकेत मिलता है, मगर राहु पांचमे घर में बैठने से कामों में अवरोज और उट्सा हिंता की स्थिती संभावित है, संबंधित मामलों में अनावर्षक खर्च और यात्रा की संभावना भी बनती है, फिर भी आर्थिक लाव सामान रहेगा, मन में नकारात्मक भाव ना आने दें और आत्म आज के लिए वास इतना ही, कल फिर मिलेंगे, ओम नमाशिवाये